जय गौ माता की। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको षटतिला एकादशी से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। साथ ही गौ माता को क्या चीज़ें खिलानी है, कैसे भगवान विष्णु का पूजन करना है अपनी मनोकामना के लिए, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। दोस्तों, षटतिला एकादशी का विशेष महत्व है। माघ मास की यह एकादशी बहुत बड़ी एकादशी है। इस दिन सुबह स्नान करने के बाद में सूर्य देव को अर्घ देना है। उसके बाद में भगवान के सामने दीपक जलाना है। सर्वप्रथम लड्डू गोपाल जी को स्नान कराना है। स्नान कराने के बाद में उनको वस्त्र पहनाएं। उसके बाद में उनको भोग लगाएं। उनके सामने आप केले का फल, मक्खन, मिश्री, तुलसी के पत्र, यह चीज़ें अर्पण करें। साथ ही दीपक जला करके आप हाथ में जल लेकर के संकल्प करें कि आप किसके लिए, किस मनोकामना से यह व्रत कर रहे हैं या आप निष्काम भाव से कर रहे हैं। उसके बाद में एकादशी की कथा का श्रवण करें। फिर उसके बाद में आपको गौ माता को एक चीज़ खिला करके आनी है। पुत्र धन की मनोकामना पूरी होती है जो एकादशी के दिन गौ माता का पूजन करते हैं। माघ मास में गंगा स्नान का विशेष महत्व है, लेकिन जो व्यक्ति गंगा स्नान करने नहीं जा सकते वह घर पर जो स्नान का जल है उसमें गंगा जल डाल करके स्नान करें। षटतिला एकादशी में तिल का विशेष महत्व है। तिल से छह काम किए जाते हैं। तिल का स्नान, तिल का उबटन, तिल का हवन, तिल का दान। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे आप सुबह स्नान कर रहे हो तो उस समय तिल डाल करके आपको स्नान करना है और थोड़े से तिल पीस करके हल्का सा शरीर पर जरूर लगाएं, क्योंकि तिल आप कथा में सुनोगे तिल के उपटन का विशेष महत्व है। उसके बाद में भगवान विष्णु को भी आपको तिल की चीज़ों का भोग लगाना है। फिर आपको संकल्प पूर्वक कथा का श्रवण करना है। भगवान के सामने जब आप दीपक जलाएं तो उस दीपक में भी आपको थोड़े से तिल डाल देने हैं। इसका विशेष महत्व है, इसीलिए इसे षटतिला एकादशी कहा जाता है। उसके बाद में आपको एक किसी बर्तन में गुड़ और तिल मिक्स करने, थोड़े से तो भगवान भोग लगा दें, बाकी गुड़ और तिल मिक्स करके और, और एक कपड़ा ले ले। अगर आपकी प्रत्येक कार्य में या पुत्र प्राप्ति में रुकावट आ रही है तो आपको एक कपड़ा भी ले लेना है। अब आपको गौ माता के पास जाना है। सर्वप्रथम उनके मस्तक पर आपको टीका लगाना है। उसके बाद में आप जो वस्त्र लेके गए वह गौ माता को उड़ा दें। गौ माता को वस्त्र उड़ाने के बाद में फिर आप हरी दुर्वा, साथ ही तिल और गुड़ जो मिक्स करके ले गए वह आप गौ माता को खिला दें। साथ ही आप दो केले भी गौ माता को खिला सकते हैं। शाम के समय पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, भगवान शिव के सामने दीपक जलाएं, भगवान विष्णु के सामने दीपक जलाएं और गणेश जी के सामने दीपक जलाएं। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आपको परिक्रमा करनी है। साथ ही अगर संभव हो सके तो गौशाला में भी शाम के समय दीपक जलाना चाहिए।
ऐसा करने से आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो इस दिन बड़ी Ekadashi है, आपको जरूर यह उपाय करने हैं और फिर देखना भगवान कृपा से, गौ माता की कृपा से कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। 28 जनवरी की षटतिला एकादशी का व्रत रहेगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।